हे फ्रेंड्स तो मैं आज आप सभी के सामने बचे हुए चावलों को दोबारा यूज़ में कैसे लाएँ, उसका एक टेस्टी और हेल्थी नाश्ता बताने वाली हूँ। तो आप सभी शुरू से लेके लास्ट तक बने रहिएगा। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, कढ़ाई लेना है, कढ़ाई में तेल डाल लेना है। तेल जब गर्म हो जाएगा तो उसमें डाल लेना है हमें मूंगफली के बीज और उसको अच्छी तरीके से हल्का सा फ्राई करते रहना है आपको, जब तक उसका कलर चेंज ना हो जाए, जब तक इसमें से चटकने की आवाज़ ना आ जाए, तब तक आपको इसे फ्राई करते रहना है। आपको हाई फ्लेम नहीं करना है, आपको लो ही करना है, क्योंकि अगर हाई करेंगे तो वो जल सकता है मूंगफली आपका। तो यहाँ पर देखिए हमारा लगभग ये पक चुका है। तब इसको हम क्या करेंगे, तो इसे हम किसी दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे और ये तब तक ठंडा होता रहेगा। यहाँ पर हमने निकाल लिया है। आप लोग ध्यान से कीजिए, क्योंकि गर्म होता है तो हाथ भी जल सकता है, सावधानी पूर्वक। यहाँ पर फिर उसी तेल में हमें क्या करना है, दूसरा तेल हम नहीं लेंगे, उसी ही तेल में हमें क्या करना है, जीरा डाल देना है। फिर उसमें डाल देंगे हम हरी मिर्च कटे हुए एक दो, ये डाल दिया हमने। फिर उसके बाद हमें क्या करने हैं, दो मीडियम साइज़ का प्याज लेना है और उसे उसे अच्छे तरीके से कट कर लेना है और इसमें हमने डाल दिया है प्याज, ये डाल दिए। फिर इसको हम अच्छी तरीके से पकाएंगे।
तो हमें यहाँ पर क्या करना है, लगातार हमें चलाते रहना है, रुकना नहीं है। अगर रुक जाएंगे तो फिर हो सकता है आपके प्याज वगैरह जल जाएंगे, जीरा जो है सब जल जाएगा। तो हमें चलाते रहना है, बहुत ज़्यादा ही इसे ब्राउन नहीं करना है, बस लाइट ब्राउन करना है, तभी जा कर के आपको बहुत ही इसका स्वाद समझ में बहुत ही अच्छा लगेगा। आप लोग ज़रूर एक बार बनाइएगा, बहुत ही यह स्वादिष्ट और हेल्थी नाश्ता होता है। इसे शाम को चाय के साथ हम ले सकते हैं। एक बार बनाएंगे इसे बार बार सब मांग करके खाएंगे। तो इसके बाद हमें क्या लेना है, मटर लेना है और मटर को अच्छे तरह से छिल साफ़ करके फिर इसमें हमने डाल दिया है मटर को। और अब वो गैस को फ्लेम जो है ना उसको लो ही रखना है, हाई नहीं करना, नहीं तो फिर मटर चटकता है, आपके ऊपर आ सकता है। फिर इसमें हमने डाल दिया था नमक। नमक के बाद हम डालेंगे इसमें हल्दी और बाकी कोई इसमें मसाला नहीं पड़ता है। और फिर उसे अच्छे तरीके से हम चलाते रहेंगे। यहाँ पर हमने हल्दी डाल दिया और इसको अच्छे तरीके से मिक्स करना है हमें। थोड़ा सा मटर, नमक डालने से क्या होगा ना, मटर हमारा अच्छे तरीके से गल जाएगा, थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा। वैसे तो मटर सॉफ्ट होता ही है, बट मटर का नमक डाल देंगे तो ये अच्छे तरीके से और अच्छा से पक जाएगा। तो यहाँ पर हमने डाल दिया। फिर उसके बाद हमें क्या करना है, आपको क्या करना है, जो चावल होता है ना, चावल को अच्छे तरीके से फोड़ लेना है, मतलब अलग-अलग कर लेना है। ये हमने कर दिया था। फिर इसमें हम डालेंगे बचे हुए चावल को। इसमें गुठलियाँ ना रहे, अच्छे तरीके से फोड़ना। ये देखिए हमने चावल को और डाल दिया है यहाँ पर। तो आप अपने फैमिली के हिसाब से बना सकते हैं, क्योंकि मेरे यहाँ तो चावल ये बच गया था शाम को, तो मैं सोची अब इसको क्या करें। फिर मैंने सोचा कि चलो ये फ्राई कर देते हैं थोड़ा सा। इसको पुलाव भी बोल सकते हैं आप सभी, और बहुत ही अच्छा लगता है। मेरे घर में मेरे बेटे को ये बहुत ही पसंद है। ये देखिए हमने डाल दिया और इसको हम क्या करेंगे, चलाते रहना है अच्छे तरीके से।
सारा मिक्स कर लेंगे। और इसे ढकना नहीं है, बिल्कुल भी नहीं ढकना है, ये अपने आप ही वो तो चावल पका ही रहता है, बस हमें ये तो थोड़ा सा मसाले वगैरह डाल करके बस ऐसे ही थोड़ा सा मिक्स कर देना है। और फिर हम क्या करेंगे, जो हमने मूंगफली फ्राई किया हुआ था, अलग से निकाल दिया था, उसके बाद हम डाल देंगे मूंगफली। मूंगफली शुरू में नहीं डालेंगे, क्योंकि अगर शुरू में डाल दिए ना तो हमारा मूंगफली सील सा जाएगा, जो कि कुरकुरा नहीं लगेगा। लास्ट में डालेंगे तो ये कुरकुरा बहुत ही स्वादिष्ट होगा और खाने में क्रिस्पी क्रिस्पी बिल्कुल लगता है ये मूंगफली। तो इस तरीके से हमें ये सारे अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है। ये देखिए हमारा हो गया, फिर इसे हम किसी बर्तन में निकाल देंगे। बहुत झटपट तैयार हो जाता है ये नाश्ता। फिर उसके बाद धनिया लेना है और धनिया से हमें क्या करना है, इसको थोड़ा सा हल्का सा गार्निश कर देना है। देखिए कितना नाश्ता अच्छा सा नाश्ता बचे हुए चावल का कितना टेस्टी और हेल्थी नाश्ता तैयार हो गया। तो आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फिर आप सभी से मिलेंगे हम।